एक बार गणेश जी एक छोटे बालक के रूप में चिमटी में चावल और चमचे में दूध लेकर निकले। वे हर किसी से कह रहे थे, कोई मेरी खीर तो बना दो, कोई मेरी खीर बना दो। एक बुढ़िया बैठी थी, उसने कहा, ला मैं बना दूं। वह छोटा सा बर्तन चढ़ाने लगी। तब गणेश जी कहते हैं कि दादी माँ, छोटी सी भगोनी मत चढ़ाओ, तुम्हारे घर में जो सबसे बड़ा चरू हो वही चढ़ा दो। बुढ़िया ने वही चढ़ा दिया। अब वह देखती रह गई कि वह तो पूरा भर गया है। गणेश जी ने कहा, दादी माँ, मैं नहा कर आता हूँ। खीर तैयार हो गई तो बुढ़िया के पोते पोती खीर खाने के लिए रोने लगे। तब बुढ़िया ने कहा कि गणेश जी आपके भोग लगना, कहकर चूल्हे में थोड़ी सी खीर डाली और कटोरे भर भर कर बच्चों को दे दी। पड़ोसन ऊपर से देख रही थी तो बुढ़िया ने सोचा यह चुगली खा देगी, सो कटोरा भरकर उसे भी पकड़ा दी। अब बेटी की बहू ने चुपके से एक कटोरा खीर खाई और कटोरा चक्की के नीचे छुपा दिया। अब भी गणेश जी नहीं आए तो बुढ़िया को बहुत भूख लग रही थी। एक कटोरा खीर का भरकर किवाड़ के पीछे बैठकर एक बार फिर कहा, जय गणेश जी, आपके भोग लगना, और खाना शुरू कर दिया। तभी गणेश जी आ गए तो बुढ़िया कहती है, आरे गणेशिया, खीर खा ले, मैं तो तेरे ही राह देख रही थी। तब गणेश जी ने कहा, दादी माँ, मैंने तो खीर खा ली। बुढ़िया ने कहा, कब खाई? गणेश जी ने कहा, जब तेरे पोते पोती ने खाई तब खाई, जब तेरी पड़ोसन ने खाई तब खाई, जब तेरी बहू ने खाई तब खाई, और जब तूने खाई तो पेट पूरा ही भर गया। बुढ़िया ने कहा, बेटा और सारी बात तो सच है, पर बहू बिचारी का तो नाम मत लेवो, वो तो सुबह से काम में लग रही है, उसने खीर कब खाई भला। तब गणेश जी कहते हैं, चाकी के नीचे देख जूठा कटोरा पड़ा है, तूने तो मेरे को भोग लगाया, वो तो वैसे ही खा गई। बुढ़िया ने कहा, बेटा घर की बात है, घर में ही रहने दो, अब बताओ कि बची हुई खीर जो है उसका क्या करूं? तब गणेश जी कहते हैं, नगरी में जिमा दे। लोगों को न्योता दिया तो सब लोग हंसने लगे और बोले, कल तक तो खाने का पता नहीं था, आज नगरी जिमाएगी। फिर भी लोग आए और ठाठ से जिमे। नगरी जिमा दी तब भी चरू पूरा ही भरा था। राजा को पता लगा तो बुढ़िया को बुलाया और कहा, क्यों बुढ़िया, ऐसा चरू तेरे घर अच्छा लगे या हमारे घर? बुढ़िया ने कहा कि राजा जी आप ले लो। राजा जी ने खीर का चरू महल में मंगा लिया। लाते ही खीर में कीड़े मकोड़े बिच्छू कंसले हो गए और दुर्गंध आने लगी। तो राजा जी ने कहा, बुढ़िया चरू वापस ले जा, जा तुझे हमने दिया।
बुढ़िया ने कहा, राजा जी, आप देते तो पहले भी कभी देते थे, पर चरा तो मेरे गणेश जी ने दिया है। बुढ़िया ने चरा वापस लिया, लेते ही सुगंधित खीर हो गई। अब घर आकर बुढ़िया ने गणेश जी से पूछा कि बची हुई खीर का क्या करूं? तब गणेश जी ने कहा, झोपड़ी के कोने में गड्ढा खोद कर गाड़ दे और उसी जगह सुबह उठकर वापस खोदेगी तो धन के दो चार दो चरे मिलेंगे। ऐसा कहकर गणेश जी अंतर्ध्यान हो गए और जाते समय झोपड़ी के लात मारते गए तो झोपड़ी के स्थान पर महल हो गया। अब सुबह बहू ने फावड़ा लेकर पूरे घर को खोद दिया तो कुछ भी नहीं मिला। तो बहू ने कहा, सासू जी, थारो गणेश जी तो झूठो है। सास ने कहा, बहू, हमारो गणेश जी झूठो तो नहीं है, ला मैं देखूं। और वह सुई लेकर खोदने लगी तो टन टन करते दो धन के चरे निकल आए। बहू ने कहा, सासू जी, गणेश जी तो साचे हुए। सास ने कहा, गणेश जी तो भावना के भूखे हैं। हे गणेश जी, जैसा तुमने बुढ़िया को दिया वैसे ही सबको देना, और कहानी कहने वाले, हुंकारा भरने वाले, कहानी सुनने वाले सबको देना। हर हर महा।